हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके और आप इंग्लिश सीख सके और इंग्लिश की दुनिया में आगे बढ़ सके।
चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं active voice and passive voice. इसके पहले की वीडियो में मैंने active voice and passive voice के डेफिनेशन को बताया है। आज हम टेंस के सेंटेंस का active voice से passive voice बनाना सीखेंगे। इसके पहले हमें ये पता होना चाहिए कि किन टेंस का passive voice हम बना सकते हैं, किस टेंस का नहीं बना सकते हैं। वैसे तो जो टेंस होते हैं उसके ट्वेल्व टाइप्स होते हैं। ट्वेल्व टाइप्स में से केवल और केवल एट टेंस का हम active voice से passive voice चेंज करते हैं। और इसके पहले हमें ये पता होना चाहिए कि active voice में हेल्पिंग वर्ब क्या होता है। active voice का मतलब ये है कि टेंस के, खुद टेंस के सेंटेंस में उसका खुद का हेल्पिंग वर्ब क्या होता है और passive voice में हमें कौन सा हेल्पिंग वर्ब प्रयोग करना पड़ता है। चलिए हम पहले हेल्पिंग वर्ब को ही देख लेते हैं। नेम ऑफ Tenses, यहाँ टेंस का नाम है present indefinite tense. Present indefinite tense में हेल्पिंग वर्ब do does होता है, ये हम जानते हैं, लेकिन passive voice में is M R use होता है, ये हमें याद करना होगा कि passive voice यदि हम बना रहे हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस के passive voice में हम helping verb is am are use करते हैं और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में जो टेंस का मतलब active voice का सेंटेंस जिसमें सब्जेक्ट को प्रधानता दी जाती है उसमें हेल्पिंग वर्ब यूज होता है is M R, और passive voice में is M R के साथ बीइंग, और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में टेंस के सेंटेंस में हैज या have been use करते हैं, लेकिन passive voice में हैज बीन या have been. यहाँ से हमें क्या समझ में आता है कि पहले वाले में is M R, second में is M R के साथ बीइंग, थर्ड वाले में हैज और हैव के आगे बीइंग लगा दे, मतलब एक पैटर्न जैसा चल रहा है। वैसे ही पास्ट इंडिफिनिट टेंस में टेंस के सेंटेंस में did, passive voice के सेंटेंस में वाज वर का प्रयोग करते हैं। वैसे पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में वाज वर और passive voice के में वाज वर के साथ बीइंग। वैसे पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड, लेकिन passive voice में हैड बीन। तो यहाँ पर भी एक पैटर्न चल रहा। वो पैटर्न क्या है, पहले वाले में इंडिफिनिट में वाज वर, कॉन्टिन्यूअस टेंस में वाज वर के साथ बीइंग, और परफेक्ट वाले में जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है उसी के साथ बीन लगा देते हैं। उसके बाद future indefinite tense, future indefinite tense में जो टेंस का सेंटेंस होता है उसमें विल का प्रयोग, और जो passive voice का सेंटेंस रहता है उसमें will be का प्रयोग करते हैं।
उसके बाद फ्यूचर परफेक्ट टेंस में will have का प्रयोग करते हैं, लेकिन passive voice में will have been का प्रयोग करते हैं। चलिए हम आप देखते हैं कि कैसे हम बनाते हैं। देखिए फार्मूला क्या होता है कि जो टेंस के सेंटेंस होते हैं उनका passive voice सबसे पहले हम क्या बनाते हैं, एक सिंपल सा डेफिनेशन है कि पहले हम ऑब्जेक्ट को लाते हैं, passive voice चेंज कर, passive voice में यदि चेंज कर रहे हैं तो पहले ऑब्जेक्ट राइट करते हैं, उसके बाद टेंस के अकॉर्डिंग जैसा हमारा टेंस रहेगा उसी के अकॉर्डिंग से हम हेल्पिंग वर्ब प्रयोग करते हैं। हेल्पिंग वर्ब जैसा टेंस रहेगा, यदि प्रेजेंट इंडिफिनिट का टेंस है तो उसका यदि हम passive voice बना रहे हैं तो उस वहाँ पर इज एम आर प्रयोग करते हैं, और कंटिन्यूअस रहेगा तो इज एम आर के साथ बीइंग। तो हर टेंस के लिए मतलब जो टेंस रहेगा उसी के अकॉर्डिंग passive voice में हम हेल्पिंग वर्ब हमें याद होना चाहिए और वैसा प्रयोग करेंगे। उसके बाद जो हमारा मेन वर्ब रहेगा उसका थर्ड फॉर्म, उसके बाद डैश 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 का मीन्स होता है अदर वर्ड्स, उसके बाद बाई सब्जेक्ट, मतलब जो हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट रहेगा passive voice में वहाँ पर बाई लगाकर उसको राइट कर देंगे। यदि नाउन रहेगा तो वैसे का वैसे राइट कर देंगे, प्रोनाउन रहेगा तो उसका ऑब्जेक्टिव केस राइट करेंगे। चलिए हम एग्जाम्पल के माध्यम से चीज़ों को समझते हैं। माय सिस्टर बीट्स मी, मेरी बहन मुझे पीटती है। तो यहाँ मेन वर्ब में यस या यस लगा है, तो यहाँ से पता चलता है कि ये प्रेजेंट इंडिफिनिट का अफर्मेटिव का सेंटेंस है। पहली बात हमें ये पता होना चाहिए, यदि अफर्मे कोई भी टेंस है अफर्मेटिव में है तो उसका passive voice अफर्मेटिव में ही बनाएंगे, नेगेटिव में है तो passive voice नेगेटिव में बनाएंगे, इंट्रोगेटिव में है तो passive voice इंट्रोगेटिव में बनाएंगे, और डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव में है तो passive voice उसी डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव में बनाएंगे। ये सबसे बेसिक चीज़ है जो हमें पता होना चाहिए। देखिए माई सिस्टर बीट्स मी, मेरी बहन मुझे पीटती है, तो मेन वर्ब बीट पीटना है, उसके साथ यस या यस लगा है, इसका मतलब ये है प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस का अफर्मेटिव का सेंटेंस है। अब इसे में बनाना है passive voice में चेंज करना है, तो बीट पीटने का प्रभाव मी पर है, तो मी हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को पहले ला देंगे, लेकिन ऑब्जेक्ट यहाँ ऑब्जेक्टिव केस में है, लेकिन सब्जेक्ट में लाएंगे तो आई बन जाएगा, क्योंकि यही मी ऑब्जेक्ट में रहता है तो मी रहता है, लेकिन सब्जेक्ट में रहता है तो आई हो जाता है। आई और टेंस के अकॉर्डिंग हमें हेल्पिंग वर्ब प्रयोग करना है, is am are, is am I के साथ हम एम का प्रयोग करते हैं, इसके अकॉर्डिंग टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब हो गया। इज एम आर में से तीनों में से एक को प्रयोग करना है, एम हो गया। उसके बाद बीट, बीट्स का थर्ड फॉर्म होता है बीटन, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म बीटन। उसके बाद बाई राइट कर देंगे, कोई अदर वर्ड्स है ही नहीं, बाई राइट कर देंगे। उसके बाद बाई सब्जेक्ट, ये हमारा नाउन है, वैसे का वैसे राइट कर देंगे, my sister.
उसके बाद हमारा next does he write a letter. यहाँ पर जो हमारा सेंटेंस है वो प्रेजेंट इंडिफिनिट का इंट्रोगेटिव है, तो passive voice बनाएंगे तो इंट्रोगेटिव में ही बनाएंगे। तो यहाँ पर सब्जेक्ट के अनुसार हेल्पिंग वर्ब प्रयोग हुआ है, यहाँ ऑब्जेक्ट के अनुसार अ लेटर पहले आ गया, लेकिन passive voice यदि ये इंट्रोगेटिव में है तो passive voice भी इंट्रोगेटिव में बनेगा। तो यहाँ पर अ लेटर है, passive voice में इज एम आर प्रयोग होता है, तो एक के साथ सिंगुलर के साथ इज का प्रयोग। इज अ लेटर राइट का थर्ड फॉर्म रिटर्न, रिटर्न, उसके बाद बाई, यहाँ पर ही हमारा सब्जेक्ट में है, यहाँ पर जाएगा ऑब्जेक्ट में हो जाएगा। और यहाँ पर यदि हम ही राइट करते हैं तो हमारा हो जाएगा गलत, हमें राइट करना होगा हिम, क्योंकि ही सब्जेक्ट में ही होता है, ऑब्जेक्ट में हिम होता है, तो हमें ऑब्जेक्ट में। उसके बाद why had she cooked a food, यहाँ पर देखिए पहले क्वेश्चनिंग वर्ड शुरू में आया है, मतलब वाई आया है तो डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव हुआ, हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसका मतलब है पास्ट परफेक्ट टेंस है। तो पास्ट परफेक्ट टेंस में कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज करते हैं, passive voice में। passive voice में यूज करते हैं हैड बीन। तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि पास्ट परफेक्ट टेंस में passive voice में हेल्पिंग वर्ब हैड बीन प्रयोग करते हैं। लेकिन यहाँ पर हमारा जो सेंटेंस है पास्ट परफेक्ट टेंस का है, लेकिन हमें बनाना है passive voice में, तो क्या करते हैं, क्वेश्चनिंग वर्ड, जैसे टेंस में क्वेश्चनिंग वर्ड शुरू में है वैसे passive voice में भी शुरू में राइट कर देंगे वाई, उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट आ जाएगा अ फूड। अब सब्जेक्ट, इस ऑब्जेक्ट हमारा सिंगुलर हो या प्लूरल हो, उसके साथ हमेशा हैड बीन का प्रयोग करेंगे passive voice में, लेकिन एक सब्जेक्ट के पहले दूसरा सब्जेक्ट के बाद। तो यहाँ पर हैड पहले यूज हो जाएगा, बीन बाद में। और यहाँ पर कुक्ड, कुक्ड, कुक्ड हमारा खुद ही थर्ड फॉर्म है, उसको वैसे का वैसे राइट कर देंगे कुक्ड। और यहाँ पर बाई सी यहाँ सब्जेक्ट में है, ऑब्जेक्ट में जाएगा हर हो जाएगा। तो इसका क्या हो गया, why had a food been cooked by her. सी वहाँ सब्जेक्ट में था, यहाँ ऑब्जेक्ट में है, इसलिए ऑब्जेक्टिव रूप हो गया। यहाँ से हमें क्या समझ में आता है कि ये समझ में आता है कि जिस टेंस में रहेगा उसी टेंस के अकॉर्डिंग हम हेल्पिंग वर्ब यूज करते हैं। मतलब हमारा जो सेंटेंस है active voice का जिस भी टेंस में रहेगा उसी टेंस के अकॉर्डिंग हम passive voice में जो हेल्पिंग वर्ब वो होता है उसको यूज करते हैं। उसके बाद when has Ram finished this work, ये देखिए हैज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसका मतलब ये है, ये है प्रेजेंट इंडी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में टेंस के सेंटेंस में हैज के साथ मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, लेकिन passive voice में हैज बीन या have been लगाते हैं। तो ये भी देखेंगे हमारा सेंटेंस इंट्रोगेटिव है तो इसको इंट्रोगेटिव में ही बनाएंगे वेन, लेकिन ऑब्जेक्ट को पहले लाएंगे। This work, एक कार की बात हो रही है इसलिए हमें हेल्पिंग वर्ब हैज बीन लगाना है, लेकिन यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट के पहले दूसरा ऑब्जेक्ट के बाद हैज, उसके बाद बीन, उसके बाद फिनिश्ड खुद ही थर्ड फॉर्म है उसको वैसे का वैसे राइट कर देंगे फिनिश्ड। उसके बाद राम ये नाउन है, नाउन नहीं चेंज होता है बल्कि प्रोनाउन चेंज होता है, नाउन को वैसे का वैसे राइट कर देते हैं। तो इस बात का हम ध्यान रखेंगे। और हमारा ये सेंटेंस एंड होता है। इसके बाद हम आगे के नेक्स्ट वीडियो में और डिटेल में बातें प्रैक्टिस करेंगे। अरे माय।